वैसे ज़रूरी नहीं, पर वीडियो को लाइक या डिसलाइक कर दिया करें। कहानी में हम बिना जिस्म वाले एक काफ़ी बड़े शैतान को देखेंगे, जिसका सिर्फ़ बड़ा सा सर ही आसमान में नज़र आता है और उसी की मदद से वो एक kingdom के लोगों को एक एक करके मारता है, जिससे उन लोगों में डर का माहौल बन गया। फ़िल्म की शुरुआत एक kingdom से होती है, जहाँ रानी के सामने एक रिचुअल जादू किया जा रहा था, जो एक डांस की तरह का था। और ये जादू एक जादूगरनी और उसके साथ ही कर रही थी, ताकि kingdom में अमन सुकून बना रहे, क्योंकि अक्सर kingdom में सुकून रखने के लिए इस तरह के जादू करवाए जाते हैं। जैसे जादू पूरा हुआ, जादूगरनी आसमान में एक काफ़ी बड़े ड्रैगन को लाकर बताती है कि ये हेवन इन्हीं जन्नत से आया हुआ ड्रैगन है, जो हमारे पूरे kingdom की हिफाजत करेगा। उसे देख सभी लोग हैरान तो थे, साथ ही खुश भी हो गए, ये सोचकर कि अब हम बेफिक्र होकर रहेंगे, kingdom पर कोई खतरा नहीं आएगा। लेकिन तभी पूरे आसमान में तूफ़ान उठने लगा, चारों तरफ़ काले बादल छा गए और पता नहीं कैसे अचानक ही वो ड्रैगन भी वहाँ से गायब हो गया, जिसके साथ ही सभी लोगों को आसमान में एक काफ़ी बड़े खतरनाक शैतान का चेहरा दिखाई देने लगता है, जिसे देख सभी लोग एकदम काफ़ी घबरा जाते हैं। उन्हें कुछ अंदाज़ा ही नहीं था कि इतनी बड़ी मुसीबत अचानक से कहाँ से आ गई। पर सिपाही बड़ी हिम्मत दिखाते हुए एक साथ जमा हुए और एक साथ वो सारे तीरों की बारिश शैतान पर कर देते हैं। लेकिन ये उसके लिए बहुत छोटा सा हमला था, जिससे शैतान को कुछ नहीं हुआ। वो अपने बड़े से मुँह से एक साथ ही सारे तीर निकल जाता है, पर इस चीज़ से उसे काफ़ी गुस्सा आ गया और अब वो जवाबी हमला करता है। वो अपनी ज़ुबान, जिसकी ऑक्टोपस की तरह ढेर सारी टांगे थी, उनकी मदद से सभी सिपाहियों पर हमला कर देता है। लेकिन कमांडर हिम्मत करके हवा में उठे, अपनी तलवार से वो शैतान की एक ज़ुबान काट देते हैं, जिससे शैतान चिढ़ गया। वो रानी को धमकाते हुए कहते हैं कि अब तुम्हारा और तुम्हारे kingdom का खात्मा करीब है, जिसे खत्म होने से कोई नहीं बचा सकता। जो कहने के बाद वो यहाँ से चला गया। इसके बाद अगले दिन kingdom में एक detective, जो एक काफ़ी अच्छा वॉरियर योद्धा भी था, उसे बुलाया जाता है, जिसका नाम Di Renjie था, ताकि वो पता लगवा सके कि आखिर वो शैतान किस मकसद के लिए आया था। यहाँ पर सभी सिपाही और उनकी हेड, जिसका नाम वूजी था, वो Di Renjie को कल रात हुए वाकये के बारे में बताती है। जो सुन वो वूजी के साथ उस हॉल में जाने के लिए निकल गया, जहाँ पर लोगों को कल रात वो शैतान देखा था। पर रास्ते में ही कोई अजीब सा इंसान तेज़ी से उनके पीछे से गुजरता है, जिसकी ताकत ये भी थी कि वो खुद को धुएँ में बदल सकता है। वो फिर उनके सामने आकर Di Renjie पर हमला करने की कोशिश करता है। वो अपने नोकदार हाथों से उसे जख्मी करना चाह रहा था, पर Di Renjie ठीक टाइम पर पीछे हटकर अपनी जान बचा रहा था। ये देख वूजी को गुस्सा आ गया। वो Di Renjie को पीछे हटाकर खुद उससे लड़ने लगती है, क्योंकि उसके लड़ने की स्किल्स बहुत कमाल की थी। काफ़ी बहादुरी से उसका सामना करती है। हवा में उड़ उड़ कर घूम घूम कर वो उसे मार रही थी। अपने साथी को हारता हुआ देखकर उस आदमी का दूसरा साथी वहाँ आ गया, जो Di Renjie को रस्सी से बाँध देता है, पर वो बड़ी चालाकी से घूम कर रस्सी से आज़ाद हो गया। फिर वूजी के साथ मिलकर दोनों से लड़ने लगा। वो दोनों आदमी इनके सामने टिक नहीं पाए, इसलिए फ़ौरन वहाँ से गायब हो गए। इसके बाद kingdom का कमांडर वहाँ आकर बताता है कि इन दोनों आदमियों को मैंने ही भेजा था, क्योंकि इन्हें मैंने अपनी और रानी की हिफाजत करने के लिए रखा हुआ है। Di Renjie कमांडर से कहने लगा कि मैं रानी से मिलना चाहता हूँ, मगर उसने ये कहकर साफ़ साफ़ मना कर दिया कि I am sorry, वो किसी से भी मिलना नहीं चाहती। जो सुन उसे हैरत भी हुई और उसे काफ़ी अजीब भी लगा, लेकिन फिर भी वो इस बात को टाल देता है। अब Di Renjie उस हॉल में आ ही गया जहाँ कल रात शैतान दिखा था। वो यहाँ एक जादू डिवाइस रख के ये पता लगवाने की कोशिश करता है कि आखिर कल रात यहाँ हुआ क्या होगा, जिसके साथ ही उसे सब कुछ दिख जाता है और सारी बात समझ आ जाती है। वो जादूगरनी से पूछने लगा कि तुम्हारे हिसाब से क्या वो शैतान असली था या किसी ने जादू करके बस सबको डराने के लिए वहम दिखाया, जिस पर जादूगर ने जवाब देती है कि मुझे जहाँ तक लगता है वो असली था, क्योंकि इतना खतरनाक जादू कोई नहीं कर सकता। जो सुनकर Di Renjie अब कमांडर के साथ जंगल में रह रही एक मास्टर के पास जाता है, क्योंकि वो काफी बुजुर्ग थे तो जरूर उनके पास इस सारे मामलात की जानकारी होगी। पर इन्हें वहाँ मास्टर नहीं मिलती। तभी अचानक कमांडर के साथियों पर एक आदमी हमला कर देता है, जिसने अपना हुलिया जोकर जैसा बनाया हुआ था। वो दोबारा हमला करता ही दोनों अपनी अपनी तलवारों से उससे लड़ने लगे, पर जोकर इनसे कई गुना ज्यादा ताकतवर था, इसीलिए वो बड़ी आसानी से घूम कर कूद कर इन्हें मारता जा रहा था। लेकिन जोकर की सारी हरकतें देखकर Di Renjie ये पता लगवा लेता है कि कोई असली का इंसान नहीं है, बल्कि पपेट एक कठपुतली है, यानी जादू से बनाया गया नकली इंसान जिसे कोई एक ना नजर आने वाले धागे से कंट्रोल कर रहा है, और तभी तो जोकर लड़ पा रहा है। ये जानते ही कमांडर जोकर की तरफ अपनी तलवार फेंक कर मारता है, जिससे धागा कट गया। जोकर वहीं गिरकर ढेर हो जाता है, पूरी तरह खत्म हो गया था। अब कमांडर उस इंसान को ढूंढने के लिए निकलते हैं जो जोकर की पपेट को कंट्रोल कर रहा था। वो कोई बड़ा इंसान नहीं बल्कि एक छोटी बच्ची थी। वो मास्टर के साथ ही रहती थी। इन्हें बताती है कि तुम मास्टर से नहीं मिल सकते क्योंकि वो किसी से भी मिलना नहीं चाहते। ये सुनकर कमांडर को गुस्सा आ गया और अब वो उस तरफ जाने लगा जहाँ मास्टर रहती थी। लेकिन तभी सामने से ड्रैगन आकर उस पर हमला कर देता है। वो बार बार वार करके उसे गिरा रहा था क्योंकि वो कमांडर को रोकना चाहता था। फिर ड्रैगन Di Renjie को बताता है कि ये बात तय है, लिख दी गई है कि अब kingdom का खात्मा करीब है, वो तबाह हो जाएगा जिसे तुम नहीं रोक सकते। जो कहकर एक ही झटके में वो उन्हें मास्टर के पास ले जाता है। यह मास्टर भी वही बात दोहराते हैं कि हाँ ये सच है, kingdom की तबाही करीब है। अब तभी यहाँ दोबारा से काले बादल छाने लगे और अगले ही पल आसमान में वो शैतान दोबारा से आ जाता है। कमांडर के दोनों साथी उस पर हमला करने की कोशिश करते हैं पर वो अपने जहर से दोनों को ही मार देता है। ये देखकर मास्टर अब ड्रैगन को भेजते हैं उससे लड़ने के लिए, पर ड्रैगन उसकी ताकतों के सामने कुछ नहीं था। शैतान अपनी जुबान में ड्रैगन को लपेट कर फंसा लेता है और सीधा निकल गया, जो देखकर मास्टर दंग रह गया। इससे पहले वो खुद हमला करते, शैतान ही उन पर हमला कर देता है, जिससे मास्टर जलने लगे, राख में बदलकर वहाँ से गायब हो जाते हैं। जिसके बाद शैतान भी वापस चला जाता है। उधर वूजी उन लोगों की लाशों की जांच कर रही थी जो शैतान के हमले से मरे थे। लाशों की चोटों को उसने जैसे ही काटा, उसे अंदर से अजीब तरह की स्किन जिल्द मिली, जो देख वो काफी हैरान रह गई। तभी इधर Di Renjie भी आ गया। उसे भी वूजी इस सब के बारे में बताने लगी, पर Di Renjie को यहाँ किसी और के होने का भी एहसास हो जाता है। वो चारों तरफ शराब फेंक कर कहते हैं कि यहाँ जो भी है सामने आ जाए, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा बल्कि बहुत सारी शराब दूंगा। उसका ये कहना ही था कि वहाँ रखा ताबूत हिलने लगा। उसे खोलकर फिर अंदर से एक आदमी बाहर आया जिसकी हालत ठीक नहीं थी। उसे Di Renjie पहले से ही जानता था क्योंकि वो पहले यहाँ का डॉक्टर हुआ करता था, पर शराब की उसे बहुत बुरी लत लग गई जिस वजह से उसे kingdom से निकाल दिया गया। अब Di Di Renjie उससे पूछने लगा कि अगर तुम्हें पता है कि इन मरे हुए लोगों में ये अजीब जिल्द कैसी है तो फौरन मुझे बता दो। जिस पर वो बताता है कि काफी सालों पहले एक छोटे से गांव में रानी ने अपने कुछ सिपाही भेजे थे, क्योंकि कहा जाता है कि उस गांव में शैतान रहते हैं, पर उन सब सिपाहियों की वहाँ मौत हो गई, जिनके जिस्म में भी ये अजीब सी जिल्द थी, जो सुनकर Di Renjie काफी हैरान रह गया। उस आदमी की बात सुनकर वूजी बताती है कि मेरे डैड भी गए थे वहाँ एक बार, पर आज तक वापस नहीं आए। इसलिए अब Di Renjie उस गाँव में जाने का फैसला करता है ताकि शैतान के बारे में वहाँ से कोई सुराग मिल जाए। और अब ये सारे लोग वहाँ जाने के लिए निकल गए। उन्हें अपना सफर कश्ती के जरिए ही तय करना पड़ता है, पर थोड़ा दूर जाने पर चारों तरफ कोहरा छा गया, जिस वजह से कश्ती गलत रास्ते की तरफ मुड़ जाती है। लेकिन फिर भी ये लोग कश्ती से उतर ही गए और जैसे तैसे केव इन्हीं गार के जरिए ही गांव के रास्ते में दाखिल हो ही गए, जहाँ आते ही उन्हें सारे सिपाहियों के स्केलेटन ढांचे दिखाई देते हैं, जिन सबको शैतानों ने मार दिया था। वहाँ वूजी को अपने डैड का स्केलेटन भी देखता है, जिसे देख वो टूट गई, काफी दुखी हो जाती है। यहाँ इन्हें एक जानवर का स्केलेटन भी देखा जो बहुत ही अजीब लग रहा था। साथ ही दीवार पर उस सर वाले शैतान की तस्वीर भी बनी हुई थी, जो देख सभी काफी घबरा गई। इन्हें यहाँ एक काफी पुराना कपड़ा भी देखा जिस पर कोई जादू जादू के मंत्र लिखे हुए थे। तभी अचानक सर वाले शैतान की तस्वीर वहाँ से गायब हो गई, जिसके साथ ही बहुत सारे शैतान यहाँ आकर इन पर झपट पड़े, बुरी तरह हमला कर देते हैं। एक उड़ती हुई शैतान भी यहाँ आई जिसने लाल रंग के जादुई कपड़े पहने हुए थे। उसे Di Renjie लड़ने लगा। अपनी तलवार से वो उसके जादुई कपड़े फाड़ देता है, जिससे वो डर गई। धुएं में बदलकर फौरन यहाँ से भाग गई। अब ये लोग जैसे यहाँ से निकलने लगी, अचानक कमांडर को कुछ हुआ, वो पागलों जैसी हरकतें करने लगा। वहाँ की सभी दीवारों को तोड़ने लगता है, जिससे वो पूरी ही केव टूटने लगी, जो देखकर सभी काफी डर गए। बिना टाइम गवाए आधे लोग केव के रास्ते और आधे नदी के रास्ते से बाहर आ जाते हैं। कमांडर भी होश में आकर जैसे वहाँ से बाहर आने लगा, अचानक एक बड़ा सा पत्थर उनके ऊपर आकर गिरा, जिससे कमांडर के साथ साथ उनके साथियों की भी मौत हो जाती है। अब अगले दिन पूरे kingdom के लोग सड़क पर निकल आए। वो रिचुअल भी कर रहे थे और शैतान से बचने के लिए दुआएं भी मांग रहे थे। वो Di Renjie से भी मदद मांगने लगे ताकि वो kingdom को बर्बाद होने से बचा ले, पर क्योंकि अभी तक उसने ये मामला सुलझाया नहीं था तो वो कुछ नहीं कहता। वो अब उन लोगों की लाशों को चेक करने लगी जिन पर केव वाले शैतानों ने हमला किया था। उनकी जिल्द काटने पर भी वही अजीब सी जिल्द अंदर से निकली, जिसे जैसे वो ने पानी में डाला वो गायब हो गई, जो देख उसके होश उड़ गई। पर जब Di Renjie ने पानी में देखा तो उसे पता चला कि वो जिल्द पानी में गायब नहीं हुई, बल्कि उसने पानी में जाकर खुद को इनविजिबल बना लिया है। मतलब उसका वजूद तो पानी में था, बस वो नजर नहीं आ रही थी, एक ना नजर आने वाली जिल्द बन गई थी, जो देख वो भी दंग रह गया। अब इस मामले को सुलझाने के लिए जैसे वो बाहर आया, अचानक एक खतरनाक क्रिएचर जो छिपकली जैसा लग रहा था वो Di Renjie पर हमला कर देता है। वो भी क्रिएचर पर वार कर रहा था, पर वो बार बार खुद को इनविजिबल करके Di Renjie पर हमला करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसके मुकाबले क्रिएचर कमजोर था तो डर कर वहाँ से भाग गया। एक घर में आकर छुप जाता है। Di Renjie जैसे उस घर में गया तो वहाँ कमांडर की आत्मा थी जो उसे कह रहा था कि तुम इस मामले से दूर रहो, क्योंकि kingdom का खात्मा किस्मत में लिख दिया गया है।
जिसे तुम नहीं बदल सकते। ये बताते ही अचानक से कमांडर की आत्मा को भी कुछ होने लगा। राख बनकर झट से वहाँ से गायब हो जाता है। ये देख Di Renjie काफी परेशान रह गया, ये सोचकर कि आखिर ये मामला क्या है और मैं इस kingdom को कैसे बचाऊं। साथ ही कल kingdom के मिनिस्टर्स और ऑफिसर्स की मीटिंग है जिसमें वो सारे ये प्लान बनाएंगे कि शैतान के खिलाफ जंग कब लड़नी है। और यही बात Di Renjie को काफी परेशान कर रही थी कि कहीं शैतान इस मीटिंग का फायदा ना उठा ले, वो भीड़ देखकर एक साथ सभी पर हमला ना कर दे। इसी के साथ वो पानी में अपनी परछाई देकर सब कुछ दोबारा से याद करने लगा। जहन पर जोर डालता है कि कहीं ऐसा तो नहीं सबूत मेरे सामने ही है और मैं उसे देख नहीं पा रहा। यह देखकर मैंने अनदेखा कर दिया। उसकी सोच के साथ ही सब कुछ उसे दिख गया, उसे सारी असलियत का पता चल गया, जिस वजह से उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। अब हमें अगला दिन दिखाया जाता है। मीटिंग के लिए सब लोग बैठे हुए थे, पर मीटिंग शुरू होने से पहले ही आसमान का रंग अजीब होने लगा और फिर वहाँ एक काफी बड़ा गोल रास्ता बन जाता है जो देख सभी की हालत खराब हो गई। जिसके अगले ही पल वो सर वाला शैतान वहाँ आकर सभी पर हमला कर देता है। लोग अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे, जिससे वहाँ भगदड़ मच गई। लेकिन इससे पहले वो सब लोगों को मारता, किसी तरह Di Renjie अपना हाथ बड़ा करके उस शैतान का सर काफी नीचे कर देता है। अब इस खतरनाक शैतान के इतना पास आने की वजह से सभी काफी डर गए। वूजी और उसके सिपाही वहाँ हर तरफ सफेद रंग का पाउडर फेंकने लगे, जिससे वो छिपकली जैसा क्रिएचर जो इनविजिबल होकर सब पर हमला कर रहा था वो दिखने लगा, सबके सामने आ जाता है, जिसे लोग चारों तरफ से पकड़कर बंदी बना लेते हैं। जिसके बाद Di Renjie सबके पास आकर असलियत सामने रखता है, बताता है कि ये कोई शैतान नहीं था, बस सब लोगों को परेशान करने के लिए कंफ्यूज किया जा रहा था, उलझन में डाला गया, क्योंकि ये शैतान पानी में दिखने वाली किसी परछाई की तरह है बस और कुछ नहीं। मैं जानता था कि इसके पीछे जिसका भी हाथ है वो आज की मीटिंग का फायदा जरूर उठाएगा, इसीलिए मैंने आसपास की सभी जगहों की तलाशी ली। मुझे एक खुफिया जगह के बारे में पता चला। मैं जब वहाँ गया तो मुझे इस शैतान का मास्क वहाँ दिखा, जिसे एक सिस्टम मशीन के साथ जोड़ा गया था और उस सिस्टम मशीन के जरिए ही उस शैतान का सर इतना बड़ा दिखाई दे रहा था ताकि लोगों में दहशत फैले। और जब वो शैतान सबके सामने आता था तो एक छिपकली जैसा क्रिएचर इनविजिबल होकर सब पे हमला करता था, जिससे सबको यही लगता था कि शैतान ने ही सबको मारा है, क्योंकि ये क्रिएचर तो दिखता ही नहीं था। और मरे हुए लोगों के अंदर वो अजीब सी जिल्द मिलने का मतलब ये था कि आगे चलकर वो भी क्रिएचर में बदल जाएंगे। इन सब चीजों को कामयाब करने के लिए एक जादू का इस्तेमाल किया गया, वो जादू जो हमारी महान जादूगरनी भी करती है, यानी कि ये सारे चाल जादू करने की ही थी। और जो बच्ची हमने देखी थी जो मास्टर के साथ रहती थी वो भी जादू करने का रूप है। ये जानकर सभी के होश उड़ जाते हैं। अब Di Renjie जादू करने को बताता है कि मैंने तुम्हारे जादू को कब से महसूस कर लिया था, इसीलिए तुम हमेशा मेरे साथ रहती थी, है ना, ताकि मुझे शक ना हो और तुम मुझे यकीन दिला सको कि इसमें तुम्हारा कोई हाथ नहीं बल्कि शैतान का है। लेकिन इस सब की भनक मुझे तब लगी जब मैंने मास्टर और कमांडर के पीछे लगी रस्सियों को देखा, जिन्हें पपेट बनाकर तुम कंट्रोल कर रही थी। हमेशा उन्हें कठपुतलियों की तरह ही चलाया गया। एक बार मैंने तुम्हारा असली रूप भी देख लिया था। तुम्हारी शक्ल काफी बिगड़ी हुई थी, हाथों पर निशान भी थे जो अक्सर कठपुतलियां चलाने वालों के हाथों पर होते हैं, जिससे मेरा शक यकीन में बदल गया कि हाँ ये सब तुमने ही किया है। बेशक तुम इस सब में बहुत माहिर हो, तुम्हारी सोची समझी प्लानिंग थी, पर देखो क्या फायदा हुआ, आखिर मैंने तुम्हें पकड़ ही लिया। जादू करने का असली चेहरा देखकर सभी काफी दंग रह गए। और क्योंकि उसकी सच्चाई सबके सामने आ गई थी तो बच्ची वाले रूप में आकर Di Renjie को कहती है, वाह रेंजी, मान गई तुम्हें, आखिर तुम मेरी सच्चाई सबके सामने ले ही आई। लो फिर आगे भी सुनो, मैंने ये सब बदले की आग में किया क्योंकि रानी ने मेरे पूरे गांव को बर्बाद कर दिया था, जिसका मैं बदला kingdom को खत्म करके लेना चाहती थी। इतना कहकर वो दोबारा से अपने पपेट वहाँ लाती है और सब पर हमला करने की कोशिश करती है, लेकिन Di Renjie और सभी सिपाही मिलकर बहादुरी से पपेट्स का सामना करते हैं। बड़ी आसानी से उन्हें मारने के बाद जादू करने को भी चारों तरफ से घेर लिया जाता है। उसने यहाँ अपनी हार कबूल कर ली थी, पर वो उनके हाथों से मरना नहीं चाहती थी, इसीलिए खुद ही अपनी जान ले लेती है। सब नॉर्मल होने के बाद जब Di Renjie और रानी खड़ी थी तो तभी अचानक एक सिपाही भागता हुआ आया, बताने लगा कि पिछली पहाड़ियों में एक काफी बड़े साइज का कछुआ देखा गया है, जो सुनकर Di Renjie अब इस मामले को सुलझाने के लिए भी चला गया, जो हो सकता है किसी और का मास्टर प्लान हो, पर Di Renjie काफी माहिर था, इस तरह का कोई भी खतरा हुआ वो आसानी से सुलझा लेगा। उसकी वजह से ही kingdom का खात्मा होने से बच गया। दुश्मन की चाल का पता लगते ही उसने असलियत सामने लाकर रख दी, क्योंकि जादू करने के इरादे गलत थे। उसने गलत सोचा रानी के बारे में और बदला लेने का सोचा। इस बात को कोई नहीं झुटला सकता कि बदले की आग बहुत बुरी होती है और वो गलत थी, इसलिए आखिर में उसका खात्मा हो गया। रानी बेकसूर थी तो ना उसको और ना ही kingdom को कुछ भी हुआ। इसी के साथ ये कहानी इधर ही खत्म हो जाती है।